हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है IT fighter YouTube channel में। तो हमारे तीन लेक्चर हो चुके हैं शीट मेटल चैप्टर के, ये आज हमारा लास्ट लेक्चर है। और अगर आपने पिछले तीन लेक्चर नहीं देखे तो उन्हें आप देख लीजिए, जिससे कि आपका शीट मेटल चैप्टर कवर हो जाएगा। वो वीडियो सारे आपको प्लेलिस्ट में जाकर आपको मिल जाएंगे। वो ITI fitter Turner machinist करके ऐसे आपको प्लेलिस्ट बनी होगी, वो आप विजिट करोगे तो आपको मिल जाएगा। तो ये आज हमारा लास्ट लेक्चर है। जो भी शीट मेटल में रह गया, जो चीज़ हमने आप आपको अभी तक हमने नहीं पढ़ाई है शीट मेटल चैप्टर में, पिछले तीन लेक्चर के अगर हम तुलना करें तो वो सारे कुछ आज इस क्लास में क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्लास को अंत तक देखना है, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। साथ ही साथ जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वो हम आपको पॉइंट याद करा देंगे, साथ ही साथ आपको नोट भी कर लेना है कॉपी में। ठीक है, और आपको क्लास को अच्छे से ध्यान से देखना है, क्योंकि लास्ट में हम आपसे कुछ क्वेश्चन पूछेंगे, वो क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके बताना होगा। ठीक है, तो बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर त-, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर में जो सब्सक्राइब लिखा हुआ उसे ब्लैक कर लीजिए और बेल आइकन ऑन कर लीजिए। ठीक है, जिससे कि जो भी हम वीडियो अपलोड करेंगे आपके पास नोटिफिकेशन के द्वारा आ जाएगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। तो आज हम बात करेंगे ब्लो पंप, ब्लो लैंप के बारे में। तो हमारा ब्लो लैंप क्या होता है, तो शीट मेटल में हम ब्लो लैंप यूज करते हैं। तो शीट मेटल के जॉब पर हमें सोल्डरिंग करने के लिए, सोल्डरिंग आयरन को गर्म करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। तो अगर सोल-, हम जब सो-, शीट मेटल में भी हमें सोल्डरिंग करनी होती है सीटों को जोड़ने के लिए, तो वहाँ पर अगर हम, हमें क्या करना होता है, सोल्डरिंग जो बिट होती है ना उसको गर्म करना पड़ता है। तो सोल्डरिंग बिट को, जो सोल्डरिंग आयरन होता है उसमें हमारी एक सोल्डरिंग बिट होती है, बिट को गर-, बिट हमारी किस मेटल की बनी होती है पूछा जाता है, तो हमारी कॉपर की बनी होती है। तो उस कॉपर की बिट को गर्म करने के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, हम ब्लो लैंप का प्रयोग करेंगे। ठीक है, तो ग-, सोल्डरिंग आयरन को गर्म करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। इसका, इसका प्रयोग हम व्हाइट मेटल, बेबिट मेटल आदि को पिघलाने के लिए भी करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट देख लेते हैं। नेक्स्ट हम लोगों ने क्या अभी तक नहीं पढ़ा है, अब हम जानेंगे स्प्रिंग बैक क्या होता है। तो कोई भी, जैसे हमने आपको स्प्रिंगनेस के गुण के बारे में पढ़ाया था, जब आपको हमने मेटल चैप्टर पढ़ाया था उसमें हम, हम, हमने आपको सिखाया था कि इलास्टिसिटी क्या होता है, किसी में हमने फोर्स लगाया वो वापस आ गया। तो अब स्प्रिंग बैक शीट मेटल में क्या होता है, किसी भी सीट को हमने मोड़ा है, मान लो एग्जांपल में हम समझते हैं कोई हमारी सीट है वो इस तरह की है, ठीक है, और उसको हमने जब हमने बीच से इसको हमने ऐसे मोड़ दिया, ठीक है, मोड़ दिया, तो कभी-कभी आपने देखा होगा कोई कोई सीट है हमने, या पतली सीट होती है, नर्म सीट होती है, अगर हम उसको मोड़ देते हैं तो थोड़ा सा वो वापस आ जाती है। कहने का मतलब है जो अपनी स्थिति में वो पूरी अवस्था में तो नहीं आती। कहने का मतलब अगर कोई ऐसी सीट है उसको अगर हम ऐसे मोड़ दें तो वो अपने आप ऐसे तो आ नहीं जाएगी, लेकिन कुछ ना कुछ क्या हो जाता है, वो जो सीट है वो इस तरह की हो जाती है, मतलब अपने आप थोड़ा सा ऊपर उठ जाती है, तो उसी को हम स्प्रिंग बैक बोलते हैं। समझ पा रहे हैं ना। तो यहाँ पे इन्होंने क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि बेंडिंग ऑपरेशन में जॉब को जॉब में अपने वास्तविक आकार को प्राप्त करने की प्रवृत्ति होती है। तो जो भी हम बेंडिंग ऑपरेशन, बेंडिंग ऑपरेशन मतलब जो भी हम सीट को मोड़ते हैं, जॉब को मोड़ते हैं, उसमें अपने वास्तविक आकार को प्राप्त करने की प्रवृत्ति होती है। इसका मतलब क्या होता है कि जिस सीट को हमने मोड़ा है वो चाहती है कि सीट हम अपनी उसी पुरानी अवस्था में आ जाए, वो थोड़ा बहुत पीछे की ओर मुड़ भी जाता है। जैसा कि हमने बताया सीट इस तरह की मुड़ गई और बाद में कुछ अपने आप इस तरह की आ गई, तो कुछ ना कुछ वो मुड़ जाती है, अपने आप वो उसी अवस्था में आ जाती है, जिसके कारण बेंड कुछ मात्रा में स्प्रिंग ओपन हो जाता है। मटेरियल की इस प्रक्रिया को हम स्प्रिंग बैक कहते हैं। तो आप समझ पा रहे होंगे, बस आपको समझना है, टर्म समझना है कि स्प्रिंग बैक क्या होता है, वो आप समझ गए होंगे। और स्प्रिंग बैक जो निर्भर करता है वो जॉब के मटेरियल पर निर्भर करता है, सीट की थिकनेस पर निर्भर करता है, और कार्य की कार्य करने की पद्धति, किस प्रकार से हम कार्य कर रहे हैं। जॉब को मटेरियल मतलब कोई हमारा अगर हमारी का ब्लैक आयरन सीट है या गैल्वेनाइज गैल्वेनाइजिंग आयरन सीट है या फिर हमारी टिन सीट है, तो अलग अलग मटेरियल के अनुसार उसमें स्प्रिंग स्प्रिंग बैक हमारा कम या ज़्यादा होगा। अगर नर्म मटेरियल है, सॉफ्ट मटेरियल, उसमें हमारा स्प्रिंग बैक ज़्यादा होगा, क्योंकि उस वो अगर हार्ड है तो उसमें हमारा फिर कम होगा। ठीक है, तो हमने यहाँ पे पढ़ा स्प्रिंग बैक के बारे में। अब हम लोग पढ़ेंगे अब हम लोग पढ़ेंगे अब जैसे कि हमने आपको बताया कि किसी सीट को हमने इस प्रकार से थी और उसको हमने ऐसे मोड़ दिया और कुछ समय के बाद एक दो घंटे बाद देखते हैं तो सीट अपने आप इस तरह को कुछ हो जाती है, अपने आप ऊपर उठ जाती है, तो इसे हम बोलते हैं स्प्रिंग बैक बोलते हैं। लेकिन अगर हमने कोई सीट है जिसको हमने फोल्ड किया हुआ है या 90 डिग्री पे फोल्ड किया हुआ है, ठीक है, किसी भी तरह अगर हमने सीट को फोल्ड किया हुआ, अगर उस सीट को सीधा करना है, जैसे आप आपने एंगल प्लेट देखा होगा, एंगल एंगल प्लेट जो 90 डिग्री पे बनी होती है, या उसी प्रकार की अगर कोई हमारी सीट है जो 90 डिग्री पे फोल्ड की हुई है और उसे हमें क्या करना है, सीधे करना है, तो इसमें इन्होंने यही बताया है कि सीट को सीधा करने के लिए हैंड ऑपरेटेड जिग का प्रयोग करते हैं। तो कोई हमारी सीट है जिसको हमने मोड़ दिया है, उसको सीधा करने के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, ये याद रखिएगा, हैंड ऑपरेटेड जिग का प्रयोग किया था। क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा कि सीट को अगर हमें सीधा करना है तो हम किसका प्रयोग करेंगे, हैंड ऑपरेटेड जिग को। तो किस प्रकार से सीधे करने, मतलब नाइन्टी डिग्री पे किसी भी प्रकार की मुड़ी हुई सीट है उसको सीधा करना है, फ्लैट करना है, तो हम किसका प्रयोग करेंगे, हम हैंड ऑपरेटेड जिग का प्रयोग करेंगे। अब हैंड ऑपरेटेड जिग क्या है, किस प्रकार से हम सीट को सीधा करते हैं, ये भी हम इमेज के माध्यम से समझेंगे ताकि आपका कोई भी डाउट ना रहे, है ना। तो इमेज के माध्यम से हम हैंड ऑपरेटेड को समझते हैं। तो सबसे पहले हम इसे हटा लेते हैं, ठीक है।
चलिए, तो ये हमारा यहाँ पे क्लियर हो गया। और यहाँ पे हम समझते हैं हैंड ऑपरेटेड किस प्रकार से हम सीट को सीधा करेंगे। तो ये जो आपके सामने फिगर आ गया ये हमारा हैंड ऑपरेटेड है। तो कहने का मतलब अगर हमारी कोई सीट है वो 90 डिग्री पे मुड़ी हुई है, ये किसी भी प्रकार की सीट है, अगर वो क्या है मुड़ी हुई है फ्रेंड्स, तो उसको सीधा करने के लिए हम इसमें ये हैंडल होता है, ठीक है। ये क्या है फ्रेंड्स, हमारा हैंडल है और यहाँ पर हम सीट लगा देते हैं। यहाँ पर दो रोलर होते हैं, इनके रोलरों के बीच में हम क्या कर देते हैं, सीट को मोड़ देते हैं। ये जो आपको फिगर दिखाया जा रहा है ये जो है ये इसी के भाग को दिखाया जा रहा है, अलग से निकाल के ये दिखा रहे हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। तो यहाँ पर ये हैंडल होता है और ये हमारे रोलर हैं, रोलर के बीच में सीट लगा दी जाती है। किस प्रकार से फिर से इसको हम समझाने की कोशिश करेंगे। देखिए जैसे हमारा फ्रेंड्स यहाँ पर, यहाँ पे थोड़ा सा वेट कीजिएगा। जैसे फ्रेंड्स ये आप रोलर देख रहे हैं, ये एक ये रोलर आप देख रहे हैं, ठीक है। दूसरा आप देख रहे होंगे ये दो रोलर, दो रोलर ये हैं और एक ऊपर रोलर, बीच में एक हमारी सीट है गई है, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, ये हमारी कोई मुड़ी हुई सीट है, 90 डिग्री पे मुड़ी हुई या किसी भी प्रकार की मुड़ी हुई सीट है, उसको सीधा करना है तो इन रोलरों के बीच में हम उस सीट को डालेंगे। ये दो रोलर ये हैं और एक रोलर है। अब जब इसके बाद हम क्या करते हैं, इसको हम घुमाते हैं। इसको घुमाने से क्या होता है कि ये रोलर जो है रोटेट होते हैं, साथ ही साथ सीट आगे बढ़ती क्योंकि प्रेशर के अनुसार, जैसे आप देखा होगा। चलिए आगे हम पढ़ते हैं इसमें क्या लिखा हुआ। हैंडल को घुमाकर सीट को रोलरों के बीच से घुमाया जाता है, मतलब हैंडल को हम घुमाते हैं और सीट को जो है जिसको हमें सीधा करना है उसके रोलरों के बीच से हमें घुमाना होता है। इस प्रक्रिया, इस कार्यक्रिया को सीट के बिल्कुल सीधा होने तक करते रहते हैं, जब तक सीट नहीं सीधी हो जाती तब तक हमें हैंडल को घुमाते रहना, ठीक है। तो ये हमने सीखा, ये हमारी क्या थी, हमारी जो जिसको हमने बताया था कि किस किसके द्वारा हम सीट को सीधा कर देते हैं। हैंड ऑपरेटेड जिग के बारे में हमने बताया है ना। तो ये हैंड ऑपरेटेड जिग, ये जो मशीन है, इस मशीन के माध्यम से हम हैंड ऑपरेटेड जिग मशीन के माध्यम से हम किसी सीट को सीधा करते हैं, ठीक है। चलिए अब हम पढ़ते हैं किसी सीट को हम अगर हमें मोड़ना है तो कितनी प्रकार से, कितने प्रकार से हम सीटों को मोड़ सकते हैं वो हम समझते हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे हम फोल्डिंग टूल्स के बारे में पढ़ते हैं। फोल्डिंग टूल्स क्या है, स्टेक्स और मैलेट के अतिरिक्त निम्नलिखित फोल्डिंग टूल्स का प्रयोग करते हैं। जैसा कि पिछली क्लासेस में हमने आपको स्टेक्स पढ़ाया था, स्टेक जैसे आ, हम हमने पढ़ाया था half moon stake, hatching stake. Stake क्या है, शीट मेटल में जब हम कोई भी ऑपरेशन करते हैं तो सीट को सहारा देने के लिए, सपोर्ट देने के लिए स्टेक का प्रयोग करते हैं, जिनके टाइप के बारे में फिगर के माध्यम से आपको समझाया हमने पिछली क्लास में पढ़ाया। मैलेट के बारे में हमने पढ़ाया, मैलेट थ्री टाइप, मैलेट जो हमारे टाइप होते हैं लकड़ी से बने हैमर को मैलेट कहते हैं, तो वो हल्की चोट मारने के लिए हम मैलेट का प्रयोग करते हैं, इनके बारे में हमने आपको पता है। लेकिन अब हमें सीट को मोड़ना है, है ना, हमें सीट को मोड़ना है तो मोड़ने के लिए भी तो किसी को आ, कि, किसी होल्डिंग डिवाइस की ज़रूरत पड़ेगी, मतलब किसी के द्वारा हम जॉब को, सीट को पकड़ेंगे, है ना, क्योंकि स्टेक तो हमारा क्या कर, सीट को केवल सहारा दे रहा था, वो केवल सपोर्ट दे रहा था कि भाई इस आकृति की हमारी स्टेक है, उसी जिस आकृति में हमारी स्टेक उसी आकृति की हमारी सीट बन जाएगी। अगर हाफ मून स्टेक है तो हमारी किस प्रकार की वृत्ताकार रेडियस में हमारी सीट बनेगी, क्योंकि वो हमारी हाफ मून स्टेक इस प्रकार की थी। उसके ऊपर अगर हम कोई सीट ऐसे रखेंगे और उसके ऊपर हैमर मारेंगे तो जिस प्रकार से ये हमारा रेडियस में मुड़ा हो उसी प्रकार से हमारी सीट भी इस तरह से मुड़ जाएगी, है ना। ये चीज़ हमने पढ़ा था स्टेक के बारे में। लेकिन अगर अब हमें कोई हमारी सीट है 90 डिग्री पे है, अगर हमें 90 डिग्री पे मोड़ना है, बहुत बड़ी सीट है, तो उसको किस प्रकार से मोड़ेंगे, तो हम जानते हैं फोल्डिंग टूल्स जो होते हैं यहाँ पे हमारे थ्री टाइप के होते हैं, कौन कौन से ये यहाँ पर हम देखते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं हमारे कौन कौन से टाइप होते हैं। यहाँ पर पहले हम इसको क्लियर कर लेते हैं ताकि आपको यहाँ पे क्लियर दिखे, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पर एंगल क्रॉस के बारे में थोड़ा सा फिगर यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, फिगर के माध्यम से आपको क्लियर हो। तो ये जो आप फिगर देख पा रहे हैं, ये है, इसको हम बोलते हैं एंगल क्रॉस। इसका प्रयोग हम कहाँ करते हैं ये आपको समझना जरूरी है। एंगल क्रॉस का प्रयोग वहाँ करते हैं जहाँ पर सीट बड़ी होती है, जैसे कि बहुत लंबी सीट है और उस, उस लंबी सीट को हमें बीच से मोड़ना है 90 डिग्री पे। मान लो कोई लंबी सीट है उसको हमें बीच से मोड़ना है और वो बहुत लंबी सीट है, तो लंबी सीट को मोड़ने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, एंगल क्रॉस का प्रयोग करते हैं। एंगल क्रॉस में क्या होता है, हमारे दो एंगल होते हैं, एक आप ये देख पा रहे हैं और ये जो सीट देख पा रहे हैं ना, इसमें एक तरह से ये देखिए 90 डिग्री पे मुड़ी हुई है, ये हमारी सीट नहीं है जिसके बारे में बता रहे हैं। सीट हमारी कौन सी, ये है, इसे हमें 90 डिग्री पे मोड़ना, कैसे मोड़ेंगे, या इस पे हम हैमर का स्ट्राइक करेंगे तो ये, ये जो हमारी ये समझ लो सपोर्टिंग है, ये, ये समझ सकते हो, जिसे हम एंगल क्रॉस बोलते हैं। और इसी के ऊपर इसमें जब हैमर स्ट्राइक करेंगे तो इसी के ऊपर ये लुढ़क जाएगी और यहाँ पे सीट हमारी मुड़ जाएगी, जैसे ये इस प्रकार के समझ सकते हैं। लेकिन ये हमारा अलग है, दूसरा हम उसको भी हम क्लियर करेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा हुआ, इसमें एंगल के दो पीस होते हैं, कौन कौन से, एक पीस हमारा ये है, एक पीस ये है, जिनका प्रयोग सीट को 90 डिग्री पर मोड़ने के लिए करते हैं। तो किस प्रकार से देखिए, इसके बीच में हम इसको हम पकड़ें, लेकिन अगर हम इसको ये जो दो एंगल आयरन है, जो दो एंगल हैं, इनको अगर हम किसी के द्वारा होल्ड नहीं करेंगे तो क्या है, इसमें हम जब फोर्स मारेंगे, हैमर मारेंगे तो फिर ये अलग हो जाएंगे। तो इन अलग अलग ना हो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम उनको होल्ड कर लेते हैं। किस प्रकार से होल्ड करते हैं वो भी हम देखते हैं। देखिए यहाँ पर दो 90 डिग्री पे मुड़ा हुआ है, इसे हम हैंड वाइज के द्वारा पकड़ देते हैं और इस इस तरफ, क्योंकि इस तरफ है तो इस तरफ भी तो होगा ना, लंबाई में होगा, मुड़ा हुआ होगा, तो वो भी नीचे जो मुड़ा हुआ है उसे हम इसे बेंच वाइज के माध्यम से, हम इधर बेंच वाइज के माध्यम से पकड़ लिया और इधर जो, क्योंकि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मूवेबल जाओ फिक्स जाओ आपको दिखाई दी दिखाई पड़ रहे हैं और इधर हमारी हैंड वाइज दिखाई पड़ रही है ना, तो यहाँ पे हैंड वाइज के द्वारा हमने पकड़ लिया। तो यहीं पे इन्होंने बताया कि इस एंगल एंगल दो पीस होते हैं जिनका प्रयोग सीट को 90 डिग्री पर मोड़ने के लिए किया जाता है।
लंबी सीटों को मोड़ने के लिए, है ना, ये वर्ड हमने बताया आपको, लंबी सीटों को मोड़ने के लिए लंबे एंगलों, लंबे एंगलों का प्रयोग हैंड वाइस के साथ किया जाता है। मतलब हैंड वाइस का प्रयोग हमें करना पड़ता है जब लंबी सीट को मोड़ना होता है। इसके लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, एंगल क्रॉस का प्रयोग करेंगे लंबी सीटों को मोड़ने के लिए, ठीक है। तो ये आप समझ पा रहे हैं। अब हमने थ्री टाइप का आपको फोल्डिंग टूल्स बताए थे, और भी टाइप होते हैं जो मुख्यतः यहाँ पर हम जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उससे रिलेटेड यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हम किस टूल्स के बारे में बात कर लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जो है फोल्डिंग बार, ठीक है। अब फोल्डिंग बार यहाँ पे इमेज देख लीजिए पहले, नहीं फिर आपको डाउट। यहाँ पे फोल्डिंग बार आपने देख लिया, अब ये फोल्डिंग बार इमेज आप देख लीजिए, फोल्डिंग बार किसे बोलते हैं। तो ये जो आप देख पा रहे हैं ये इसे हम बोलते हैं फोल्डिंग बार, ठीक है। ये हमारी क्या है, ये फोल्डिंग बार है और इसमें क्या करते हैं, बीच में हमारा स्पेस होता है और जिस सीट को मोड़ना होता है उसको इसके बीच में हम फंसा देते हैं। फिर क्या करते हैं, ये जो हमारी फोल्डिंग बार, फोल्डिंग बार जो होती है इसको हम क्या कर देते हैं, सीट बेंच वाइज में पकड़ लेते हैं। जैसे कि इसमें हमने ये देखिए हमने पकड़ा हुआ है, है ना। तो क्या कर लेते हैं, उसे हम बेंच वाइज में पकड़ लेते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने पकड़ लिया है और इस हैमर के माध्यम से इसको हम मोड़ लेते हैं। समझ पा रहे हैं ना हमारी फोल्डिंग बार क्या होता है, इसे हम फोल्डिंग बार बोलते हैं। क्लियर हो गया। अब हमारा एक हो थ्री टाइप, तीसरा जो टाइप है वो हमारा होता है स्लीक सी क्लैंप, ठीक है। सी क्लैंप के माध्यम से किस प्रकार की सीटों को मोड़ते हैं, तो देखिए क्या होता है इसमें। अगर जहाँ पर हम पहले इसकी थ्योरी देख लेते हैं, थ्योरी इसमें क्या सी क्लैंप के बारे में इन्होंने बताया है। तो फोल्डिंग बार के बारे में जैसे हमने बताया, इसे मोड़ने वाली सीट को क्लैंप किया जाता है, ठीक है। इसके बाद इन्हें वाइस में पकड़कर फोल्डिंग की जाती है, मतलब फोल्डिंग बार को हम वाइस में पकड़ लेते हैं, फिर इसके बाद जिसको सीट को मोड़ना होता है उसे हम मोड़ देते हैं। सी क्लैंप के बारे में बताया, यह अंग्रेजी के सी आकार का है क्लैंपिंग डिवाइस है। इसका प्रयोग तब किया जाता है जब फोल्डिंग करने के लिए, जब दो, यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, जब फोल्ड, इसका प्रयोग कब करते हैं, जब फोल्डिंग करने के लिए जॉब को दो पीसों के बीच रखकर अच्छी तरह क्लैम्प करना होता है। मतलब कि कोई हमारी सीट है उसे अच्छी तरह से मोड़ना है और उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, दो पीस का प्रयोग करें। दो पीस का यानी कि इसका मतलब ये है कि मतलब एक, एक हमारी ये सीट है, आ, कोई पीस है हमारा, यहाँ पे वन सेकेंड, जैसे हमने यहाँ पे ये हमने मार्कर ले लिया और दो यहाँ पे वर्क पीस है, दो पीस है और इसके बीच, इसके बीच में हमने क्या कोई सीट ले लिया है। अब इसको यहाँ से मोड़ना है, तो अगर हम इसको मोड़ रहे हैं तो इसको भी तो हमें सपोर्ट देने की ज़रूरत है ना। इसको अगर हम दबाएंगे नहीं तो ये क्या है, सीट जो है हमारी ये मुड़ेगी नहीं। तो कैसे समझेंगे इसको, हम फिगर में अगर देखेंगे तो ज़्यादा आपको क्लियर होगा। तो यहाँ पर हमने जैसा कि बताया दो सीट है और दो सीट यहाँ पे आप समझेंगे तो हम आपको बताते हैं। एक सीट आप यहाँ पे नीचे देखेंगे, ये जो आप देख पा रहे हैं ना ये वाली, ठीक है, ये जो आप देख पा रहे हैं ये वाली सीट, वन सेकेंड, ये जो आप सीट देख पा रहे हैं ये चीज़, ठीक है, ये हमारा क्या है, एक पीस है, वर्क पीस है समझ लीजिए, जो एक आ, मतलब जो हमारी सीट है उसको सपोर्ट देगी। दूसरी जो है ये है, ठीक है, इसके दोनों के बीच में एक हमारी सीट है, मेटल सीट है, जिसे हमें मोड़ना है। फिर से सुनिएगा, दो हमारे पीस हैं या टुकड़ा है, मान लो कोई किसी भी धातु के दो टुकड़े हैं, एक टुकड़ा हमारा ये है, ठीक है, और दूसरा टुकड़ा ये, इसके बीच में हमारी कोई सीट है, उसको हमें मोड़ना है। अब हैमर के द्वारा से हम इसको मोड़ देंगे, क्योंकि हमने सी क्लैम्प के माध्यम से इसको हमने क्लैम्प कर रखा है, ठीक है। तो ये हमने बताया सी क्लैम्प सी क्लैम्प के माध्यम से किस प्रकार से सीट को मोड़ सकते हैं। हो सकता है आपको एग्जाम में फिगर दे दे, क्योंकि आप फिगर वाले क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जा सकते हैं, तो फिगर के माध्यम से पूछ ले कि ये आपका कौन सा आ, ये बार है, मतलब कि कौन सा ये फिगर है, किसको दर्शा रहा है, क्या ये सी सी क्लैम्प को दर्शा रहा है, क्या फोल्डिंग को दर्शा रहा है। ये हमारा जो दर्शा रहा है ये हमारा एंगल क्रॉस को दिख दर्शा रहा है ना, एंगल क्रॉस के बारे में जैसा कि हमने बताया। अब हम नेक्स्ट कुछ आगे और कुछ नया सीखने जा रहे हैं, तो क्लास को लाइक कर दीजिए अगर आपको समझ में आ गया है। अगर आपको समझ में आ गया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो अभी तक हमारे चैनल में जो लोग अभी नए जुड़े हैं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। डेली क्लास आपकी एट पी एम अथवा नाइन पी एम में स्टार्ट होती है। क्लास आपको व्हाट्सअप जो ग्रुप है उसके लिंक, लिंक है जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने दे दिया, वहाँ से क्लिक कीजिएगा तो आप ग्रुप में ऐड हो जाएंगे। अब शीट मेटल का इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है, हैंड ग्रूवर क्या होता है, है ना। अब हमने हैंड ग्रूवर ग्रूवर क्या होता है समझने से पहले हम ये समझते हैं, जैसा कि हमने बताया था सीम बताया था, सीम के बारे में बताया था, हेम के बारे में बताया था। हेम क्या होता है, किसी सीट को हमने मोड़ दिया, एक बार मोड़ा तो सिंगल हेम, दो बार मोड़, दो बार अगर हमने उसको मोड़ा तो डबल हेम, ठीक है। और हमने सीम क्या बताया था, सीम क्या होता है, दो सीट को आपस में जोड़ना है, ये दो सीट है इनको आपस में जोड़ना है तो उसे हम सीम बोलते हैं। अब ग्रूवर क्या होता है, तो कोई हमने दो सीट है उनको आपस में जोड़ा है, ठीक है। तो ये हमारी दो सीट, एक सीट ये है और एक सीट ये है। अब दो सीट को जोड़ने के इससे पहले हम क्या करते हैं, एक हैमर के माध्यम से, मैलेट के माध्यम से इस पर हम वार करेंगे, ठीक है। वार करने के बाद ये आपस में क्लोज हो जाएंगे। क्लोज होने के बाद हम हैंड ग्रूवर के माध्यम से उनको दबाते हैं। तो किस प्रकार से हम सीट को दबाते हैं वो हम सारे फिगर के माध्यम से समझेंगे तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर हम इसको पहले यहाँ पर हटा देते हैं मार्कर को, ताकि आपको कोई भी पढ़ने में दिक्कत ना हो। तो हैंड ग्रूवर क्या है, इन्होंने क्या बताया, हैंड ग्रूवर क्या है, एक हैंड टूल है। इसका प्रयोग शीट मेटल वर्क में सीम को लॉक करने व बंद को क-, बंद करने के लिए किया जाता है। तो सीम को लॉक करने और बंद करने के लिए करते हैं। तो यहाँ पर समझना है कि जैसा कि हमने सीम बता दिया, अगर आपको सीम ही नहीं पता सीम होता क्या है तो कैसे समझेंगे। तो वही हमने बताया कि दो सीट है उनको हमने जोड़ा है, तो उन जो दो सीट को जोड़ा है उसको लॉक करने के, लॉक करने का मतलब क्या है, उस जो जॉइंट है उस जॉइंट को लॉक करना है, बंद करना है, उसके लिए हम हैंड ग्रूवर का प्रयोग करते हैं। तो किस प्रकार से हैंड ग्रूवर का प्रयोग करते हैं वो भी हम आगे देखते हैं। तो ठीक है, इस टूल के माध्यम से हम क्या करेंगे, जिस सिरे पर खांचा बना होता है, तो हमारा हैंड ग्रूवर यहाँ पे हम फिगर देख लेते हैं, ये हमारा फिगर है, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको समझते हैं, आज बहुत सिंपल भाषा में समझेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पे जो सीट है, यहाँ पे सीट की फोल्ड की चौड़ाई को समझना है, फोल्ड की चौड़ाई, क्योंकि जो हमारा हैंड ग्रूवर, हैंड ग्रूवर का साइज जो सामान्यतः होता है तीन चार पाँच एम एम होता है। तो अब ये कि तीन चार पाँच एम एम क्या होता है, जो हमारा यहाँ पे ग्रूवर आप देख पा रहे हैं, इसकी जो चौड़ाई होती है, तो यही चौड़ाई से हम हैंड ग्रूवर का साइज लेते हैं। तो हैंड ग्रूवर का साइज हम कहाँ लेते हैं, जो ग्रूवर है उसकी जो ग्रूव होता है उसकी चौड़ाई से लेते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन दे देता है कि जो हमारा अगर हमारी जो हैंड ग्रूवर है सामान्यतः सीट की जो फोल्ड की हुई चौड़ाई है उसका डेढ़ गुना रखा जाता है, ठीक है। तो ये अब फोल्ड की हुई चौड़ाई का मतलब इन द सेंस क्या है, यहाँ पर जो यहाँ पर ये सीट है, ठीक है, ये सीट हमने यहाँ पे मोड़ा हुआ है, तो ये जो चौड़ाई है, ये चौड़ाई, ठीक है, इतनी सी चौड़ाई, तो ये हमारी ये क्या कहलाती है, सीट की फोल्ड की हुई चौड़ाई कहलाती है। क्या कहलाती है, सीट की। अगर इसकी हम बात करते हैं, ये तो हमारी सीट की लंबाई कहलाएगी, है ना, ये तो हमारी सीट की, लेकिन हमने मोड़ा कितना है, कोई सीट है उसको हमने ऐसे मोड़ दिया तो इतना हमने, ये हमने इतना मोड़ दिया, तो ये हमारा, ये क्या कहलाता है, ये हमारी सीट की फोल्ड की चौड़ाई कहलाती है। तो ये हमें समझना है, ठीक है, क्योंकि आगे यहाँ पर थोड़ा सा लैंग्वेज है, यहाँ पर हम इसको पढ़ेंगे। तो जो हमारा ग्रूवर होता है, ये इसमें रेसेस होते हैं, खांचे अलग अलग साइज के होते हैं जो तीन चार पाँच एम एम में होते हैं। आमतौर पर ग्रूवर की चौड़ाई जो होती है फोल्ड की चौड़ाई से डेढ़ गुना बड़ी होती है, ठीक है। तो जो ग्रूवर की चौड़ाई क्या होती है, अभी हमने जैसे बताया था, ग्रूवर की चौड़ाई फोल्ड की हुई चौड़ाई, फोल्ड की चौड़ाई मतलब इन जो हमारी सीट है जिसको हम मोड़ रहे हैं उसकी चौड़ाई से डेढ़ गुना बड़ी होती है। टूल बॉडी पर ग्रूव की चौड़ाई स्टैम्प पर लगी होती है। ये हमने आपको हैंड ग्रूवर के बारे में अच्छे से बता दिया, ठीक है। तो ये हमारा हैंड ग्रूवर है। हैंड ग्रूवर के माध्यम से जो हमारे सीम है उसको लीक प्रूफ बनाते हैं। ये जैसे आप देख पा रहे हैं, ये हमारी क्या है, किसी सीट को हमने मोड़ा है, मोड़ने के बाद उसमें हमने मेटल जो हमारा मैलेट हैमर उसके द्वारा हमने थोड़ा सा उसको शेप दिया है, उसको हमने कूटा पीटा, क्योंकि पहले तो है नहीं कि डायरेक्ट हम उसको इसके माध्यम से ही हम उसको लीक प्रूफ बना ले बनाने लगेंगे, जॉइंट को लॉक करने लगेंगे, ऐसा तो करेंगे नहीं। तो हमें क्या करना पड़ता है, सीम को लॉक करने के लिए हम हैंड ग्रूवर का प्रयोग करना पड़ता है, ठीक है। तो आपने हैंड ग्रूवर के बारे में जाना। अब हम स्क्वायर नोच के बारे में जानेंगे, लेकिन उन्होंने क्या लिखा है, हैंड ग्रूवर से जॉइंट को लॉक करने से पहले यहाँ पे मैलेट लिखा हुआ, ठीक है, मैलेट से क्लोज कर लिया है। तो जो हम हैंड हैंड ग्रूवर का प्रयोग करने से पहले जो सीट को हमने मोड़ा उसको वही वही चीज़ जो हमने आपको बताई थी कि मैलेट से क्या कर लेते हैं, दोनों सीट को आपस में क्लोज कर लेंगे, मतलब जोड़ देंगे। इसके बाद एक सिरे पर हैंड ग्रूवर को सेट करके जोड़ को लॉक कर दिया जाता है। तो जोड़ एक सिरे को हम लॉक कर देते हैं, ठीक है। लॉक करने का इन द सेंस मतलब कि वो फिर ओपन ना हो, ठीक है। चलिए, क्लियर हो गया होगा हैंड ग्रूवर के बारे में। हैंड ग्रूवर को याद रखना है, हैंड ग्रूवर का साइज हम कहाँ लिखते हैं, कहाँ से लेते हैं, ग्रूवर की चौड़ाई से लेते हैं। कितने साइज में पाया जाता है, तीन चार पाँच एम एम में पाया जाता है सामान्यतः। और ये हमारी सीट की फोल्ड की हुई चौड़ाई से डेढ़ गुना इसका होता है हमारा, ठीक है, ठीक है, हैंड ग्रूवर की चौड़ाई। अब आगे हम बात कर लेते हैं नोच के बारे में, जो इम्पोर्टेंट है, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन आपको अक्सर देखने को मिल जाता है, इसके बारे में भी हम आपको क्लियर करेंगे, ठीक है। चलिए, यहाँ पे नोच क्या होता है ये समझना है। तो नोच हमारा शीट मेटल में जोड़ लगाने के लिए या बनाने के लिए सीट को इस प्रकार से काटा जाता है ताकि जोड़े जाने वाले किनारे आपस में सही मिल सकें। तो सिंपल सा ये समझना है कि नोच क्या होता है, कोई सीट है हमने उसको मोड़ा है तो जैसे उसको कोने को काट देना ही हमारा क्या कहलाता है, हमारा नोच कहलाता है। ये क्यों काटते हैं, इसलिए काटते हैं, इसका काट नोच बनाने का क्या उद्देश्य है, या हम शुद्ध हिंदी में कहें इसको क्यों काट देते हैं, इसका काटने का उद्देश्य है कि जोड़ लगाते समय, मतलब कि सीटों को आपस में जोड़ रहे हैं तो जोड़ते समय फालतू धातु को ओवरलैप, ओवरलैप का मतलब जो सीटें एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर रही हैं उनको बचाने के लिए हम बचाने के लिए तथा जोड़ के किनारे पर सीट को फूलने से बचाने के लिए। कभी-कभी क्या होता है, जोड़ के जो किनारे होते हैं वहाँ पर फूल जाती है ना, स्पेस आप देखते होते फूल जाती है, तो वो ऐसा ना हो उसके लिए हम नोच काट देते हैं, नोच प्रोसेस अपनाते हैं। तो इससे और क्या फ़ायदा होता है, जॉब मतलब कि नोच क्या इसके प्रोसेस हैं, क्या उद्देश्य हैं। इसका उद्देश्य ये है कि जॉब को आवश्यक साइज में बनाना होता है, जॉब को कार्य को असेंबल करने के लिए भी हम नोच का प्रयोग करते हैं। तो नोच आप समझ गए क्या होता है कि शीट मेटल में जोड़ लगाने के लिए या बनाने के लिए जोड़ हमें बनाना है, मतलब कि जोड़ किसी दो सीट को आपस में जोड़ना है तो वहाँ पर भी हम नोच का नोच बनाएंगे। बनाने के लिए सीट को इस प्रकार से काटा जाता है ताकि जोड़ वाले किनारे की एज आपस में सही से मिल सके। अब क्या है, ये आपने क्लियर कर लिया कि नोच होता क्या। अब नोच के टाइप होते हैं, उन टाइप के बारे में एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। चलिए अब हम टाइप के बारे में आते हैं। तो पहला जो आपका टाइप है, तो ये इस प्रकार से नोच काट देते हैं, ठीक है, ताकि यहाँ पर जब हम मोड़ें तो आसानी से मुड़ जाए और वहाँ पे कोई भी सीट फूले नहीं, ठीक है, और आसानी से उसे हम कहीं भी फिट कर सकें। तो अब हम यहाँ पे फर्स्ट जो टाइप है, नोच हमारे निम्न प्रकार के होते हैं। फर्स्ट टाइप हमारा होता है स्ट्रेट नोच अथवा स्लिट, ठीक है। स्ट्रेट नोच को हम क्या बोलते हैं, स्लिट बोलते हैं। जब सीट को मोड़ना होता है तो पहले इसमें सीधे कट लगा देते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, स्ट्रेट नोच बोलते हैं। इसे स्लिट कट भी कहते हैं। तो एग्जाम में क्या पूछे, क्या पूछ लेगा आप तो आपसे कि ये फिगर दे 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 फिगर दे देगा और आपसे पूछेगा बताइए कि यह कौन सा कट है, तो आप क्या बताएंगे, ये हमारा स्लिट स्लिट कट है, क्योंकि हम स्लिट कट को ही क्या बोलते हैं, स्ट्रेट नोच बोलते हैं। ये जो आप फिगर देख पा रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, इन्होंने बताया हुआ है। नेक्स्ट जो हमारा नोच का टाइप होता है स्क्वायर नोच होता है।
स्क्वायर नोच अगर इन द हम जानें इसके बारे में काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है, कभी फिगर भी दे देता है। तो जब सीट से वर्गाकार या आयताकार जॉब बनाने होते हैं तो उसके लिए वर्गाकार नोच काटे जाते हैं। कहने का मतलब एग्जाम में क्या पूछेगा कि जब सीट से वर्गाकार या आयताकार जॉब बनाना होता है तो हम किस नोच का प्रयोग करेंगे, तो हम वहाँ पर स्क्वायर नोच का प्रयोग करेंगे। स्क्वायर नोच से हम समझ सकते हैं वर्गाकार या आयताकार सीट बनाने के लिए हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर ये हम नोच बनाते हैं, यहाँ पर काट देते हैं, ठीक है, यहाँ पे कटिंग टूल के माध्यम से काट देते हैं, यहाँ से हम नोच बना देते हैं। अब नोच के आपको एंगल भी याद रखने हैं, वो डायरेक्ट आपसे एंगल पूछ लेता, वर्क पूछ लेता जैसा कि हमने आपको बताया, और अथवा फिगर आपको दे देगा। अब एंगल क्या पूछेगा, जैसे कि हमने अब हम आपके सामने में आ गया स्लंट नोच आ गया, ठीक है, हिंदी हिंदी में इसे आपको स्लॉट नोच लिखा हुआ दिखाई देता है बुक में कहीं कहीं। तो स्लॉट नोच क्या होता है ये हमें समझना जरूरी है। इसमें क्या होता है, किनारे हम 45 डिग्री पे नोच काट देते हैं। तो यह जो नोच होते हैं 45 डिग्री पे कोण पर काटे जाते हैं। इनका प्रयोग सिंगल हेम को समकोण पर बनाने के लिए करते हैं। इसका मतलब क्या है, सिंगल हेम को समकोण बनाने का मतलब ये कि कोई सीट है, हमने इस प्रकार से हमने मोड़ा हुआ है, लेकिन ये क्या है, सीधा नहीं है, तो सी है ना, तो यही तो होता है सिंगल हेम में क्या होता है, एक बार हम सीट को फोल्ड कर देते हैं वही हमारा सिंगल हेम कहलाता है। तो आ, सिंगल हेम बस स्लांट नोच या स्लाट नोच में आपको याद ये रखना है कि ये जो स्लाट होते हैं, ये जो नोच होते हैं कितने डिग्री पर काटे जाते हैं, ये हमारे 45 डिग्री पर काटे जाते हैं। इनका प्रयोग हम सिंगल हेम को समकोण पर बनाने के लिए करते हैं। हो सकता है एग्जाम में आपसे पूछ ले कि सिंगल हेम को समकोण पर बनाने के लिए हम किस नोच का प्रयोग करते हैं, वहाँ पर हम स्लांट स्लांट नोच या फिर स्लॉट नोच का प्रयोग करते हैं। जैसा कि हमने यहाँ पर 45 डिग्री पर यहाँ पे देखिए आपने यहाँ पे शो भी किया है ताकि समझा समझाया भी है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट नोच के बारे में समझेंगे। आपने यहाँ पर स्लाट नोच या स्लांट नोच के बारे में समझा, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम इसको हटा देते हैं, फिर हम हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट नोच के बारे में पढ़ते हैं। नेक्स्ट नोच जो भी है बहुत ही इंपॉर्टेंट नोच है, इसको भी अच्छे से समझना, जो अक्सर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है, वी नोच। तो वी नोच क्या होता है, इस प्रकार के नोच की दोनों साइडें 45 डिग्री पे कोण पर कटी होती हैं, नोच की साइड 90 डिग्री के कोण पर मिलती हैं। तो नोच की जो साइड होती है वो 90 डिग्री पर मिलती है। कहने का मतलब ये है कि ये जो एक साइड जो हमने सीट है, ये हमारी क्या सीट है, और एक तरफ से हमने 45 डिग्री पर इसको काटा हुआ और इधर से पैंतालीस डिग्री पर काटा हुआ, मतलब हमने दो बार काटा हुआ। और ये काटते कब हैं ये हमें समझना जरूरी है। कोई हमने सीट है, जब हमने 90 डिग्री हमने बनाया था तो हमने उसको काटा था यहाँ पर उसको 45 डिग्री पे, लेकिन हमें करना क्या होता है, अगर हमें क्या करना है, इसका प्रयोग कब करते हैं, जब जब जाब को, जब सीट को 90 डिग्री को कोण पर साइड में मोड़ना होता है, मतलब हमने सीट को 90 डिग्री पे मोड़ दिया, अब उसे हमें साइड की तरफ मोड़ना होता है, मतलब ये हमारी मोटी सीट होगी। यहाँ पर क्या हम तो फिगर समझा नहीं सकते, लेकिन आप समझ सकते हैं ये जो है यहाँ पर एक लंबी सी सीट होगी ना, तो क्या करना है, उसको साइड से एक बार और मोड़ना होता है ना। तो साइड से जब एक बार और मोड़ना होता है, जो हमारी सीट है उसको हमने 90 डिग्री पर मोड़ दिया है, इसके बाद फिर हमने उसको साइड से फिर मोड़ना होता है, तो वहाँ पर हम प्रयोग करते हैं वी नोच का। और वी नोच में अगर पूछे कि इसका हमारा जो नोच के दोनों स्लाइड कितने एंगल पर कटे होते हैं, तो पैंतालीस डिग्री पर, पैंतालीस डिग्री पर कटे होते हैं। अगर ये पूछे कि नोच हमारे कितने डिग्री पर मिलते हैं, नोच की जो साइड है वो कितने डिग्री पर मिलते हैं, 90 डिग्री पे। कैसे, एक साइड हमारा ये है, एक साइड ये है, और ये दोनों 90 डिग्री पर मिलते हैं, तो ये हमारा कितना है, 90 डिग्री, ठीक है। यहाँ पर केवल एक सीट के बारे में इन्होंने इस एक्सिस लाइन के माध्यम से 45 45 बताया है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे वी नोच के माध्यम से एग्जाम में क्वेश्चन ये पे पूछ लेता है फ्रेंड्स कि हमारा कि हमारा जो एंगल कितना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखना है, जो जॉब को, जब जॉब को 90 डिग्री पर मोड़ना होता है, उसे साइड में मोड़ना होता है, तो वहाँ पर हम वी नोच का प्रयोग करते हैं और इसे दोनों साइड जो होते हैं 45 डिग्री पर मोड़ते हैं, और जो नोच की स्लाइड है, साइड है, उन्हें 90 डिग्री के कोण पर मिलती हैं, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट नोच के बारे में देख लेते हैं। ये फ्रेंड्स है हमारा वायर नोच, ठीक है। वायर नोच के बारे में इन्होंने क्या बताया है, इस प्रकार की नोच वहाँ काटे जाते हैं जहाँ किनारे पर तार डालनी होती है, मतलब कि ये जो इसमें हमारे हमको क्या है, ये हमारा वायर एज है, ठीक है। अब इसमें हमें तार डालनी होती है तो वहाँ पर हम वायर नोच काटते हैं, और यहाँ पर वायर नोच का एंगल पूछा जाता है, ये पूछ लिया जाएगा कि यहाँ पर अगर हमें कोई रेडियस में है, कोई सिलेंड्रिकल सीट है, उसमें हमें क्या कर रहे हैं, उस जो जो हमने मोड़ा है, जो हमने सीट को मोड़ा है, उसमें हम तार डाल रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ पर हम कौन सा नोच काटेंगे, वहाँ पर हम क्या कौन सा नोच प्रयोग करते हैं, वहाँ पर हम वायर नोच बोलते हैं, ठीक है। उसे हम क्या बोलते हैं, वायर नोच। इस प्रकार की नोच वहाँ काटे जाती है जहाँ पर किनारे पर एज तार डालनी हो तो यहाँ पर हम तेर तार डाल देते हैं, जिससे क्या होता है, मजबूती बढ़ जाती है, ठीक है। क्लियर हो गया। अब ये नोच कितनी डिग्री पर काटे जाते हैं, ये हमारी 30 डिग्री के कोण पर काटे जाते हैं, ठीक है। तो वाई नोच हमारी कितनी कित, कितने डिग्री पर काटे जाते हैं, 30 डिग्री के कोण पर काटे जाते हैं, आपको याद याद रखना है। और ये जो इसकी जो दूरी है, यह तार के जो नोच की दूरी है, नोच की दूरी तार के व्यास से पाई पाई गुना या साढ़े तीन गुना अधिक रखी जाती है। जो मतलब नोच हम जितनी लंबाई में काटते हैं उसकी जो दूरी है वो हम तार के व्यास का साढ़े तीन गुना रखते हैं, मतलब जो हमारा तार का व्यास है उसके साढ़े तीन गुना हम नोच की लंबाई रखते हैं। इस नोच से सीम को ओवरलैप होने से बचाया जा सकता है, ठीक है। तो ये सब आपको एंगल याद रखना है और आपको उसका फिगर याद रखना है कि हमारा हो सकता है एग्जाम में आपसे पूछ ले, फिगर दे दे ये कौन सा नोच है, तो यहाँ पर हमारा वायर नोच है, है ना। ये चीज़ें आपको समझनी ज़रूरी है। तो ये हमारा लास्ट वायर नोच था। और जैसे फिगर आपको दे देगा ये कौन सा नोच है, तो ये हमारा वी नोच है, जिसमें कि आप वी शेप में देख पा रहे हैं। और कितने एंगल पर काटते हैं, तो 45 डिग्री पर एक साइड काटते हैं, ठीक है।
ये आपको याद रखना है वी नोच। और आपको फिगर दे देगा ये कौन सा नोच है, इसे हम स्लांट नोच बोलते हैं, स्लाट नोच बोलते हैं, जिसे हम 45 डिग्री पर को पैंतालीस पैंतालीस डिग्री पर काटते हैं। और इसका प्रयोग हम कहाँ पर करते हैं, जब हम सिंगल हेम को समकोण पर हमें बनाना होता है, 90 डिग्री पर बनाना होता है, तब हम स्लांट नोच काटते हैं, ठीक है। स्क्वायर नोच फिगर दे देगा, ये कौन सा नोच है, आपको स्क्वायर नोच बताना। तो ये आपको समझ में आ गया। ये हमारा स्ट्रेट नोच है जिसे हम स्लिट कट बोलते हैं। एग्जाम में पूछ लेगा स्लिट कट हम किस नोच को बोलते हैं, हम स्ट्रेट क्लच को बोलते हैं, सॉरी स्ट्रेट नोच को बोलते हैं, ठीक है। तो सारे नोच आपको क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। ग्रूवर के बारे में आपको क्लियर हो गया होगा। गुरु ग्रूवर हमारा क्या होता है, हमारे फोल्डिंग किस कितने प्रकार से हम सीट को मोड़ते हैं, किस माध्यम से जोड़ते हैं। हमारी कोई सीट मुड़ी हुई है उसको सीधा करना है तो हैंड ऑपरेटेड जिग के माध्यम से हम जो सीट है उसको हम सीधा कर सकते हैं, है ना। तो ये हमने आपको पढ़ाया। ब्लो पंप, ब्लो पंप के बारे में हमने पढ़ाया, ब्लो लैम्प के बारे में। और हमने यहाँ पे स्प्रिंग बैक के बारे में पढ़ा है। स्प्रिंग बैक क्या है कि कोई सीट है, हमने उसको मोड़ा है और कुछ देर में वो वापस फिर से आ जाती है अपने आप थोड़ा सा, तो उसे हम स्प्रिंग बैक बोलते हैं। ऐसे वापस तो नहीं आती, लेकिन थोड़ा बहुत मोड़ने के बाद कभी कभार आ जाता है, वापस आ जाता है। वो हमारी मटेरियल के ऊपर निर्भर करता है, तो वो हमारी स्प्रिंग बैक होती है। ब्लो लैम्प के बारे में बताया, शीट मेटल जॉब पर हमें सोल्डरिंग करना होता है तो सोल्डरिंग आयरन को गर्म करने के लिए हम ब्लो लैम्प का प्रयोग करते हैं। तो ये आज की क्लास में ये सारा कुछ हमने क्लियर किया, जो लास्ट में हमने एक मिनट में आपको सारा कुछ हमने डिस्कस कर दिया कि हमने आज की क्लास में हमने क्या-क्या सीखा, ठीक है। अब हम कुछ एमसीक्यू लगा लेते हैं, एमसीक्यू हम लोग पढ़ लेते हैं। जैसा कि हर क्लास में हम आपको थ्योरी पढ़ाते हैं, थ्योरी कराने के बाद में हम आपको कुछ एमसीक्यू कराते हैं। तो आज अब हम आपसे कुछ क्वेश्चन पूछेंगे, आपको कमेंट करके बताना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, आयताकार या वर्गाकार बॉक्स की फार्मिंग करने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार के नोच का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो आयताकार या वर्गाकार बॉक्स हमें बनाना है, उसकी फार्मिंग करना है, तो हम किस प्रकार के नोच का प्रयोग करेंगे। ऑप्शन है स्ट्रेट बॉक्स, यहाँ पे स्ट्रेट नोच होगा, ठीक है, straight notch, square notch, slot notch और वायर नोच। क्या होगा हमारा right answer question number first का, बताएं फ्रेंड्स कमेंट करके। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, हमारा स्क्वायर नोच। स्क्वायर नोच के माध्यम से हम आयताकार या वर्गाकार बॉक्स की फार्मिंग करने हैं, उसके लिए हम किस प्रकार की नोच का प्रयोग करते हैं, स्क्वायर नोच का प्रयोग करते हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, मैलेट हमारा किसका बनाया जाता है, मैलेट हमारा हार्ड लकड़ी का बनाया जाता है। राइट आंसर हमारा यहाँ पे सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन से क्या पूछा जा रहा, जिस जॉइंट में एक सीट का सिरा दूसरी सीट पर रखकर आपस में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। जिस जॉइंट में एक सीट का सिरा दूसरी सीट पर रखकर आपस में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं, लैप जॉइंट कहते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर अभी हमारा लैप जॉइंट बट जॉइंट नहीं आया था, लेकिन हम आपको बता दें लैप जॉइंट क्या होता है। कोई सीट है एक इस प्रकार से, एक हमारी सीट ये है और दूसरी सीट ये है, ठीक है, अब इन दो सीटों को आपस में जोड़ना है। अगर हम सीट को इस प्रकार से जोड़ते हैं, किस प्रकार से, एक दूसरे के ऊपर रख के इस प्रकार से जोड़ते हैं, तो लैप करके जोड़ते हैं, किस आ, कि, जिस जॉइंट में एक सीट का सिरा दूसरी सीट पर रखकर, मतलब एक सीट है उसके ऊपर हम सीट को रख रहे हैं, लैप कर रहे हैं, तो एक सीट को दूसरी सीट के ऊपर रख कर लैप करना या जोड़ना, उसे हम कौन सा जॉइंट बोलते हैं, लैप जॉइंट बोलते हैं, ठीक है। तो इसको इस प्रकार से जोड़ देते हैं तो ये हमारा लैप जॉइंट कहलाता है। बट जॉइंट की बात करें, बट जॉइंट किस प्रकार से जोड़ते हैं, आ, इस ये हमारी सीट है, ठीक है। अब दोनों सीटों को आपस में जोड़ना है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस सीट को हम आपस में इस प्रकार से सोल्डरिंग के माध्यम से जोड़ देंगे, ठीक है। तो ये हमने सोल्डरिंग के माध्यम से जोड़ दिया है यहाँ पर, तो इसे हम बोलते हैं बट जॉइंट। क्लियर हो गया ना, बट जॉइंट और लैप जॉइंट में क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, तो इसके माध्यम से यहाँ पर हम सोल्डरिंग कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर और यहाँ पर मतलब कि इसमें क्या होता है, एक सीट दूसरी सीट के सीध में होती है, मतलब एक दूसरे के ऊपर लैप नहीं करते, ये हमारा बट जॉइंट होता है। तो लैप जॉइंट बट जॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। <coughs> सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा जा रहा है, जॉब को 90 डिग्री वाले बैंड के साथ बनाने के लिए किस प्रकार के नोच का प्रयोग करते हैं। तो बताएं फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर क्या होगा। <coughs> तो जॉब को 90 डिग्री वाले बैंड के साथ बनाने के लिए हम किस प्रकार के नोच का प्रयोग करेंगे, तो वहाँ पर हम किसका प्रयोग करेंगे, जैसा कि हमने बताया कि हमने कोई सीट है उसे हम 90 डिग्री पर मोड़ रहे हैं, मोड़, ठीक है। तो मोड़ नाइट जॉब को 90 डिग्री पर वाले बेंड के साथ बनाने के लिए, ठीक है। तो वहाँ पर हम किसका प्रयोग करेंगे, हम वी नोच का प्रयोग करेंगे, क्योंकि वी नोच ही हमारा 90 डिग्री पर बनता है और जो स्क्वायर नोच होता है वो हमारा वो हमारा कितने डिग्री पर बनता है, ये आपको कमेंट करके आज जब क्लास ख़त्म हो जाए वहाँ पर आपको बताना है। जो स्लॉट नोच है वो हमारी कितने डिग्री पर बनता है, स्लॉट नोच हमारा 45 डिग्री पे बनता है। वाई नोच की बात करें, ये हमारी कितनी डिग्री पर बनता है, वाई नोच हमारा 30 डिग्री पर बनता है, ठीक है। तो एंगल याद रखना है, वी नोच हमारा 90 डिग्री पर बनता है, स्लॉट नोच हमारा कितने डिग्री पर बनता है, हमारा 45 डिग्री पर बनता है, और हमारा जो वायर नोच है वो हमारा 30 डिग्री पर बनता है। सारा कुछ क्लियर हो गया ना। चलिए, तो आपको कमेंट करके क्या बताना है, स्क्वायर नोच हमारे कितने डिग्री पर काटे जाते हैं, ये आपको कमेंट करके बताना है आज की क्लास में जब वीडियो एंड हो जाए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्टेक से डबल एंडेड आश्रय मिलता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हमने जब आपको स्टेक के टाइप के बारे में पढ़ाया था तो हमने फिगर के माध्यम से हमने आपको बताया था कि हम आ, है, किसके द्वारा हम हॉर्स स्टेक में क्या होते हैं, इसमें दो स्क्वायर होते हैं, बीच में काफ़ी लंबा होता है, ठीक है।
इस प्रकार से कुछ होता है। और हमने जब आपको फिगर के माध्यम से क्लियर किया था तो इसमें दो स्क्वायर होते हैं और इसमें डबल एंडेड आश्रय प्रदान करता है। तो किस स्टेक में डबल डबल एंडेड आश्रय मिलते हैं, मतलब इसमें दो सिरे होते हैं, ठीक है। तो उसे हम हॉर्स स्टेक बोलते हैं, ये हमने आपको बताया था। बाकी सारी स्टेक के बारे में भी आपको पता है, क्योंकि अगर आप हमारी पिछली सारी क्लासेस जुड़े हुए हैं तो आपको इसमें कोई भी स्टेक के बारे में आपको कन्फ्यूजन नहीं होगी, है ना। चलिए नेक्स्ट स्टेप के बारे में हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, कॉपर और ब्रास की सीटें होती हैं। जब हम कॉपर की सीट और ब्रास की सीट के बारे में बता रहे थे, जब हम आपको गैल्वेनाइजिंग सीट के बारे में बता रहे थे, तो कॉपर सीट के बारे में हमने एक पॉइंट बताया था कि इसमें मेलेबिलिटी का गुण होता है। इससे क्या होता है कि इसे आ, मतलब कि ठंडी और गर्म सीट में इसका भी हम प्रयोग करते हैं, कोल्ड वर्किंग हार्ड वर्किंग में भी इसका हम प्रयोग करते हैं इन सीटों का प्रयोग, क्योंकि इसमें मेलेबिलिटी और डक्टिलिटी का गुण होता है। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, मेलेबल और मेलेबल और डक्टाइल हमारी कॉपर और ब्रास की सीटें होती हैं, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से क्या पूछा रहा है, एल्यूमिनियम की सीटों को प्रयोग करने के लिए निम्नलिखित में कौन सा कौन सा मुख्य कारण है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, आ, आपने भी देखा होगा कहीं टेक्निकल एग्जाम में पूछा जाता है। तो एल्यूमिनियम की सीटों को प्रयोग करने आ, प्रयोग में लाने के लिए इसमें मुख्य कारण जो होता है ये हमारा हल्कापन। तो हम एल्यूमिनियम की सीट का प्रयोग हम हवाई जहाज़ की बाड़ी में इसलिए करते हैं क्योंकि ये जो सीटें होती हैं हल्की होती हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, हमारा ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा जा रहा, अब यहाँ पर मिला मिलान करना है, ठीक है, क्या करना है, मिलान करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर मिलान करना है। अगर आपको सारी स्टेक के बारे में आपको पता है तो आपको मिलान करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए हम मिलाते हैं। तो half moon stake, half moon half moon stake के बारे में बताना है कौन सा इसमें हमारा मैच करेगा। तो अगर आपने हाफ मून स्टेक के बारे में हमने जब आपको फि, फिगर के माध्यम से क्लियर किया था, जो आप प्लेलिस्ट के माध्यम से आप आ, समझ सकते हैं सारी क्लासेस, प्लीज़ वॉच कीजिए सारी, आपको सारी क्लासेस आप, इससे क्या होगा आप ही को फ़ायदा होगा, सारा कुछ आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। हाफ मून स्टेक क्या होता है, इसमें जो हमारी स्टेक होती है वो रेडियस में मुड़ी होती है, चंद्रमा के आकार में होती है और इसका प्रयोग हम मेटल डिस्क को फ्लेंज बनाने के लिए प्रयोग करते हैं, जैसा कि हमने आपको बताया था। तो धातु की डिस्कों के एज पर फ्लेंज बनाने के लिए, ठीक है, तो फ्लेंज बनाने के लिए हम हाफ मून स्टेक का प्रयोग करते हैं। तो हमारा एक का क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, इसको हम मिला देंगे, ठीक है, इसको चलो हम मिला देते हैं यहाँ पर एक बार फिर से। इसको हमने किससे मिलाया, यहाँ पर हमने टू नंबर से मिलाया। अब इसके बाद हैचेट स्टिक के बारे में हमने क्या बताया था, हम हमको बॉक्स बनाना है, ठीक है, हमें शार्प एंड बनाना है, वहाँ पर हम प्रयोग करते हैं। तो हम इसको किससे मिलाएंगे फ्रेंड्स, हम शार्प एंड बनाना मतलब कि मोड़ना है और स्ट्रेट एज की फोल्डिंग करना, जैसा कि हमने फोल्डिंग करना बताया, तो हमारा इसका हम मिलान इससे करेंगे, ठीक है। अब बी कारण स्टेक के बारे में क्या बताया था, बी कारण स्टेक में क्या होता है, इसमें हमारे दो हॉर्न होते हैं, एक हमारा टेपर में होता है, एक हमारा आयताकार होता है। तो टेपर वाले भाग से हम टेपर वस्तुएं बना सकते हैं, जो आयताकार भाग है उससे हम सीमिंग कर सकते हैं, मतलब कि सीटों को जोड़ सकते हैं, रिविटिंग कर सकते हैं, है ना। तो ये हमने आपको पढ़ाया था। तो इसको हम किससे मिलान करेंगे बताएं फ्रेंड्स, बी कारण स्टेक को हम किससे मिलान करेंगे, तो हम इसको मिलाएंगे यहाँ पर शार्प टेपर। अगर हमें टेपर वस्तुएं बनाना, ठीक, क्या करना है हमें टेपर वस्तुएं बनानी है, तो अगर हमें कोई सीट है उसे टेपर बनाना है तो हम बी कारण स्टेक में क्या होता है, हमारी एक बीक होती है जो चोंचनुमा होती है और उसमें हम काफ़ी बड़े उसके आधार उस टेपर में होती है, तो आप आपने देखा होगा फिगर के माध्यम से जब हमने आपको पढ़ाया था, तो उसके आधार पे वहाँ पे हम उसको शेप दे देते हैं, ठीक है। तो क्लियर हो गए ना सारे क्वेश्चन। और तो यहाँ पे अगर आपको क्लास पसंद आई है, सारे क्वेश्चन यहाँ पे हमने आपसे करा दिए हैं। अगर आपके जो भी मार्क्स आए हैं, मतलब कि आपने एट क्वेश्चन आपने किए हैं, एट क्वेश्चन में आपके कितने सही हुए वो आपको कमेंट करके बताना है कि हमारे कितने क्वेश्चन सही हुए, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में ही आपसे कहा था कि आपको आपसे हम कुछ क्वेश्चन पूछेंगे जो आपको कमेंट करके बताना होगा, ठीक है। तो ये आज हमारी शीट मेटल चैप्टर की लास्ट क्लास थी और कल हम आप कल जो हमारी क्लास होगी, जैसा कि हमने बताया था कि हर क्लास में हमारी थ्योरी प्लस एमसीक्यू होगी, फिर बाद में एक सेपरेट एक अलग से एमसीक्यू क्लास होगी जिसमें कि सारे एमसीक्यू होंगे। कहने का मतलब जो हमारी कल क्लास होगी लगभग 140 क्वेश्चन हम आपको सॉल्व कराएंगे, ठीक है। लगभग 140 क्वेश्चन हम आपको सॉल्व कराएंगे। जो सारे क्वेश्चन आपके उस 140 क्वेश्चन जब आपको हम करा देंगे, पढ़ लोगे आप वहाँ से, तो कोई भी क्वेश्चन यहाँ शीट मेटल चैप्टर से बाहर नहीं जाएगा। सारे क्वेश्चन आपको टेक्निकल एग्जाम से मिल जाएंगे, भले ही आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। तो कल की क्लास आप मिस मत कीजिएगा। कल की क्लास जो आएगी वो एट पी एम में आएगी, उसे हम अपलोड फॉर्म में लाएंगे, ठीक है। वो हमारी लाइव चैट के माध्यम से क्लास नहीं होगी, ठीक है। तो आज की क्लास में बस इतना ही रखते हैं। क्लास आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा, कि जिससे क्या होता है कि हमें पता चलता है कि आपको हम जो हमने इतनी मेहनत करके आपको हर चीज़ समझाने की कोशिश किया वो आपको कितना समझ में आया है ना, ठीक है। फीडबैक देना मत भूलिएगा। बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। Good night.